शरीर लाई सोच रहें की गरदे उन्च तपया, की तपया वदु मिहा को जोखी माउन्च नमस्कार, आज मा तपय हरुको सामोर, नन फार्माकोलोजिकल इंटर्वेंशन अप डायमेटिक्स को बारे माँ चलपल गर्ना आये को छुँ इसका निम्ती केही प्रावेदिक कुराब बुजना जरूरी छा ब्लोड गुलकोज मापन गर्दा राय फास्टिंग ब्लोड गुलकोज बनने टेस्ट गरें छा फास्टिंग ब्लोड गुलकोज सय देखी 125 ग्राम पर डेसिलीटर को बिच मापन भाए प्री डायबेटिक अर्थात मदुमिहा को शुरुवाती पच्छे मा रहेको भनने बुजन छा एदी 125 वा सो बंदा बडी भाए मदुमिहा भाएको भनने ठाहरीं छा गुनात कतिपए बिरामी अउसदी खाना नखोजने हुँचन ता अब क्ये गर्ना सकिन छता एदी कोई मान्चे प्री डायबेटिक फेज मा छा या डायबेटिक फेज मा हुदा जो पनी शुरुमा नन फार्माकोलोजिकल बिरी अपनावना सकिन छ एदी केही महिनाको निग्रानीमा गुलकोज लेबल नियंत्रणमा आउसदी खाई हालनो परदैना बास्तबमा मोटपना हुदे प्री डायबेटिक फेज र अन्ने सामान्ने मान्चेले पनी इसता बिदीको पर्योग बर्ना सक्षन अब चलपल गराउं केके पर्चंत इसता बिदीना एक योग शुर्य नमस्कारले ब्रेन सिग्नलिंग बाट इन्सुलिन उत्पादन मा मद्यद गर्षा आसना हरुले पैंक्रियाज ग्रंथी को कोश उत्पादन गराउने इन्सुलिन रिसेप्टर बनाउने औने गुलकोज को सही सदुपयो गराउने जस्ता क्याम गर्षान कपाल भाती पनी भीटा कोश को इफिकेसी लाई मद्यद पुर्याउँश भने इन्सुलिन लेबल बडाएर गुलकोज नियंत्रण मा मद्यद पुर्याउँश मच्याशना, बक्राशना, विपरित कारणी जस्ता आशना हरु आजब भली डायबेटीज बिर्यामी हरुको बीचमा लोकपिरिये बंदय गये का छन। इस्ता योगा हरुको बारेमा थब जानकारी लिन वीडियो को डिस्क्रिप्शन मा जाना आगरह गर्द शाउँँ डायबेटीक फेज मा परिड़ात मुने समयलाई लंबावने गर्षा। डायबेटीज लागी सके कामान से अरुमा कम्प्लिकेशन्स जस्ताइकी रिदे रोग, निूरोप्याथी, नेफ्रोप्याथी, रेटिनोप्याथी, उनबाट पनी कस्रत गर्ने बानीले रोग दाश कस्रत बंदई मा जयाप्प आक्रामक रूप मा एक्सेसाइज मी करनी मिरेना। समानने हेड़दूल देखी जोगिंग हरू गर्ना सकिन सा। लियेमे तालीका बनायरा दिनको 30-45 मिनेट हेड़दूल गर्दा रामरो हुन सा। संतुलीत आहार अज उच्च कार्वोहाइडरेट लाए संतुलन मा राखे रा डाइविटीज को बिरामिले उच्च मात्रामा कार्वोहाइडरेट खानो दैना। इसको सट्टामा उच्च फाइवर युकता खाना जस्तेई साक सबजी फलफुल लिनु परछा। बजारिय खाना जस्तेईकी, जंक फुट्स, उच्च कोलेस्ट्रोल युकता खाना, चिप्स बाटा टारा रहनु परछा। रात मासु खाना हुदैना र उच्च बोसुने मासु पनी खाना हुदैना। नियमी तालिका बनाए र संतुलित आहार, जस्मा फाइबर डाइटलाई प्राथमिक्ता दिने उबने, डाइबिटीज बाटा बचिन छा, र लागी सकेका खंडामा पनी जोखी मर बाटा बच न सकिन छा। चुरोट र मधिरा बाटर टाडा रहने। डाइबिटीज को चरन मा हम्रो शरीर मा इंफ्लामेटरी गति बीदी भई रहे कौन छा, जसले करदा इंसुलिन रेसिस्टेन्स हुन छा। चुरोट ले इस्ट इंफ्लामेशन लाई बढ़ुआ दिन छा, चुरोट खायर लंग कैंचर र एथरिस्क्लोरोसिस गराई, मुटू रोग निम्तियाउं छा। मधिरा पनी स्वस्थेको लागी राम्रों भई न, मधिराले पनी सिधे पैंक्रियाटी कोस मा आनी गर्छा, र कलेजो जस्ता ग्रंथीमा न राम्रों असर पार्छा। Acceptance and Adorance मधिरा एक चोटी आजगो बोली छोड़ना सकीना, बोरु दिन को तिन खिल्ली बाट एक हप्ता को अंतराल मा दुई खिल्ली मा ज़र देई, आकनो मनो बल उच्छा राख देई, एस्ता प्रयासलाई सक रात्मक रूप मा लीनु पर्दा छा। अनि साच चै अहिले कोरुना को महामारी निके भयपूर्ण आवस्तामा परिनात भयई शके गोछा। तेसाईले सबेजाना गर्मा सुरक्षित बसा। परी आले माक्स लगाए बाहिर निसका। अनि भीडबार बार तारा रहा। अनि लगायको माक्स लाई सही चाउमार आम्रारी ब्यवस्तापन गरी बाहि प्रदिशन बाटासन साले जोगाउ। धन्यवाद।